हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का iti exam में। साथियों एक बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट पर बात करने वाला हूं, ठीक है। एक आपका, आपने अक्सर सुना होगा, आपका सीबीटी एग्जाम होता है, आपका प्रैक्टिकल एग्जाम होता है, ठीक है। आपने अक्सर उन चीज़ों के बारे में सुना भी होगा, लेकिन मेरे भाई इनके अलावा एक बहुत ही और इन सबसे ज़्यादा नंबर जो आते हैं आपका होता है sessional exam, ठीक है। उसके बारे में आज बात करने वाला हूँ। क्यों है ये ज़रूरी एग्ज़ाम देना, ये कब होता है, कैसे होता है, क्या तैयारी इसके लिए करनी चाहिए, ITI के जो नंबर होते हैं उसमें जुड़ते भी हैं नहीं जुड़ते, पूरा बताने वाला हूँ, ठीक है। लास्ट तक जुड़े रहना। यदि आप ITI 1st Year में हो, चाहे आप ITI 2nd Year में हो, तो भाई वीडियो महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए, लास्ट तक जुड़े रहना, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पर sessional exam के लिए क्या महत्वपूर्ण पॉइंट है, उस पर ध्यान देने वाली बात यह है, ठीक है। मैंने 200 नंबर क्यों लिखा, ठीक है। देखो आप अक्सर देखा होगा आपका जो एग्जाम होता है, आपका ट्रेड थ्योरी का एग्जाम होता है, आपके ट्रेड थ्योरी में ही 2023 की मार्कशीट है जो स्टूडेंट का एग्जाम हुआ था, आपके ट्रेड थ्योरी में ही आपका डब्ल्यू सी एस ऐड कर दिया जाता है, प्लस आपका ई डी ऐड कर दिया जाता है। इसके जो कुल मिलाकर जो नंबर होते हैं वो 100 नंबर होते हैं, ये सबको पता है, ठीक है। एक आपका होता है ई एस, जिसको बोलते हैं एम्प्लॉयबिलिटी स्किल। इसके जो सवाल मेरे भाई पूछे जाते हैं, ठीक है, इसके जो सवाल पूछे जाते हैं ये होते हैं 50। ये जो आपको दिखा रहा हूँ ना, ये मार्कशीट है, ठीक है। जब आप भी IT कर लोगे, आपका फर्स्ट ईयर हो जाएगा, फिर जब सेकंड ईयर हो जाएगा तो आपको भी इसी प्रकार की मार्कशीट दी जाएगी। मैं पूरी मार्कशीट उठा करके ले आया हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए, ठीक है। ये मार्कशीट है, इस प्रकार से आपको मार्कशीट मिलेगी, ठीक है। फर्स्ट ईयर वाले ध्यान से देखें। अब सुनना मेरे भाई, तीसरी जो सबसे एक चीज़ और आती है यहाँ पर, सबसे ज़्यादा नंबर होते हैं वो होते हैं ट्रेड प्रैक्टिकल के, ठीक है, जो आपकी आईटीएम प्रैक्टिकल वगैरह करवाए जाते हैं, ठीक है। कितने नंबर का आता है प्रैक्टिकल? आता है 250 नंबर का। मैं इनके पासिंग मार्क्स भी आपको बताता हूँ। देखो यदि आपको ट्रेड थ्योरी में पास होना है, ठीक है, अगर आपको ट्रेड थ्योरी यानी कि मान लीजिए आप इलेक्ट्रिशियन ट्रेड से हो या फिर फिटर ट्रेड से हो, मान लीजिए आपकी इलेक्ट्रिशियन ट्रेड है तो electrician theory plus workshop calculation science plus आपकी इंजीनियरिंग ड्राइंग, इन तीनों में आपके कितने परसेंटेज, आपके 100 में से 33 क्वेश्चन सही होने चाहिए, यानी कि 33% होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद आता है आपका एम्प्लॉयबिलिटी स्किल। तो, तो आपका जो है, आपका जो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल है 25 क्वेश्चन आएंगे इसके, 50 नंबर के, ध्यान रखना। सवाल आएंगे वो 25 आएंगे, 50 नंबर का आएंगे, 50 नंबर में से आपके 17 नंबर आने चाहिए किसमें, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में। 250 नंबर का आपका होता है ट्रेड प्रैक्टिकल। ट्रेड प्रैक्टिकल में आपके कम से कम 150 नंबर होने चाहिए पास होने के लिए। अगर इससे कम नंबर है तो भाई आप फेल हो जाओगे। तो ये 3 पॉइंट की तो मैंने बात कर ली, बेसिकली सब लोग इनके बारे में जानते होंगे, जो नहीं जानते उन्होंने समझ लिया, ठीक है। अब आता है आपका फॉर्मेटिव असाइनमेंट, जिसको बोलते हैं आप लोग, जिसको sessional exam बोलते हैं, ठीक है। ये आखिरकार होता क्या है? अच्छा, एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर सभी लोगों ने 10वीं की होगी।
है ना, दसवीं सभी लोगों ने की है। तो भाई आप दसवीं में ट्यूशन भी जाते होंगे, आपने ट्यूशन लगाई होंगी या फिर आप कॉलेज जाते होंगे, तो कॉलेज वाले या फिर ट्यूशन वाले आपको मंथली या फिर छः महीने में या फिर तीन महीने में या फिर हर मंथ या फिर हफ्ते में आपका क्या लिया करते होंगे, टेस्ट। तो टेस्ट होता है ना, टेस्ट मान लीजिए जिसने कोचिंग करी होगी, जिसने जो ऑनलाइन कोचिंग गया होगा, ट्यूशन वगैरह जिसने पढ़ी होगी दसवीं में मैथ की, साइंस की, कुछ भी पढ़ा होगा आपने, तो वो क्या करते होंगे, हफ्ते में या फिर महीने में एक टेस्ट लेते होंगे कि भैया अपनी कॉपी का फन्ना फाड़ो और उस पर मैं दस क्वेश्चंस दे रहा हूँ, इनका दस क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाओ। वो होता है टेस्ट। इसी प्रकार से आपकी कॉलेज में भी आपने लिया होगा, दिया होगा टेस्ट वगैरह, ठीक है। तो वही टेस्ट ITI में भी होता है, लेकिन उसका नाम बदल के रख दिया जाता है क्या, आपका फॉर्मेटिव असाइनमेंट, ठीक है। इसी को बोलते हैं sessional exam. वहां पर क्या होता है, कॉलेज में अक्सर आपने देखा होगा कक्षा आठ में सात में आपको नंबर भी दिए थे कि दस में से कितने नंबर आए हैं, ठीक है, वो नंबर आपके जुड़ते थे। यहाँ पर भी ITI में ऐसा ही होता है, आपका एक किस्म से असाइनमेंट जो होता है वो आपकी ITI ही लेती है। कौन लेती है, ITI. और जो इसके नंबर होते हैं ना इस टेस्ट के, ITI क्या लेती है आपका, ये टेस्ट लेती है। अब इस टेस्ट में वो क्या क्या चीजें पूछती हैं, वो आपकी ट्रेड थ्योरी के क्वेश्चन पूछ लेते हैं। जैसे मान लीजिए एक कॉपी दे दी आपको छोटी सी, या फिर बोल देंगे भैया कॉपी का पन्ना फाड़ लो, ठीक है, ऐसा टेस्ट होता है। उसमें आपको क्या देंगे, वो क्वेश्चंस देंगे। मतलब लेने का मतलब, ये टेस्ट लेने का मतलब ये होता है उनका कि वो देखना चाह रहे हैं कि कितना जो स्टूडेंट है वो कितना प्रिपेयर है, या फिर उसका मतलब कहते हैं ना कि आचार विचार कैसा है स्टूडेंट का, वो देखते हैं। यदि भाई साहब आपके अच्छे कॉन्टैक्ट है आपकी ITI में, आप अच्छा बिहेवियर कर रहे हो अपनी ITI में, अच्छे से रह रहे हो, आपका अनुशासन अच्छा है वहां पर, ठीक है, तो वो क्या होता है ना, तो क्योंकि ये जो नंबर होते हैं ना 200 नंबर जो होते हैं, टेस्ट जो होता है ना, ये कितने का ना होता है, 200 नंबर का, ठीक है, ये 200 का होता है। कोई कोई ITI इसको सिर्फ एक बार ही करवाती है साल में कि भाई चलो टेस्ट लेते हैं, sessional exam करवा लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपका अनुशासन भी देखा जाता है, ठीक है, कि भैया ये लड़का किस प्रकार का बिहेवियर कर रहा है ITI में, दंगा तो नहीं कर रहा, लड़ाई तो नहीं कर रहा, अच्छे से पढ़ भी रहा है नहीं पढ़ रहा है, ये सब देखा जाता है। वो समझ लो बस नंबर भी उसी चीज़ के देते हैं, क्योंकि ये सारे जो नंबर होते हैं ना 200 के 200, ये मेरे भाई आपकी किसके, आपकी ITI के हाथ में ही होते हैं, इसके आपकी ITI के हाथ में ही होते हैं ये नंबर जो होते हैं। इसका कहने का मतलब ये है कि मेरे भाई जो 200 नंबर है ये किसके, फ्री के नंबर मान लो, क्योंकि आपकी ITI के हाथ में होते हैं। ITI में अच्छे कॉन्टैक्ट हैं, आपका अनुशासन सही है, आपकी ITI में आप माने जाते हो ना कि भाई मैं अपनी ITI में बिल्कुल फेवरेट हूँ, ऐसा बोलते होंगे, तो भाई आपको ITI वाले अच्छे नंबर दे देंगे। बेसिकली पहली बात तो ये है, कोई भी जल्दी अधिकतर जो ITI वाले होते हैं वो इसमें फेल नहीं करते हैं। फॉर्मेटिव असाइनमेंट में आप अधिकतर देख लेना कोई भी फेल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो नंबर होते हैं ना वो आपकी ITI वाले आपको देते हैं कि 200 में से आपको कितने नंबर मिलने चाहिए।
ऐसा नहीं है कि सिर्फ 200 में से 200 ही मिल जाएंगे आपको, 200 में से कितना भी दे सकते हैं वो, 100 भैया के, अ, 125। देखो इस स्टूडेंट के देखो यहाँ पर 200 में से इसको 120 तो पासिंग मार्क्स है, 120 आपके 200 में से आने चाहिए तब जाकर पास हो जाएंगे। देखो इसको 123 दे करके पास कर दिया। अब इतने कम नंबर इसको क्यों दिए गए हैं? या तो इसका अनुशासन सही नहीं होगा स्टूडेंट का, या फिर ये कॉलेज नहीं गया होगा, ठीक है, या फिर इसने फीस नहीं टाइम पे दी होगी। तो इस प्रकार की छोटी छोटी चीजें भी आपके ITI वाले देखते हैं, ठीक है। तो ये जो होता है आप देख सकते हो, सीबीटी जो एग्जाम होता है आप लोग देख लो, सीबीटी जो एग्जाम होगा वो आपका कितने का होगा, 150 नंबर का, और ये अकेला फॉर्मेटिव असाइनमेंट कितना का होता है, 200 नंबर का। तो भैया ये आपकी परसेंटेज अप डाउन कर सकता है, ध्यान रखना। यदि आपको अपनी परसेंटेज बनानी है ना तो ये आपको फॉर्मेटिव असाइनमेंट एग्जाम आपको देना होगा, ITI में जाना होगा। सर ये कब होता है, किस टाइम होता है? देखो अलग अलग ITI के अलग अलग टाइमिंग होते हैं, किसी में करवा दिया गया होगा, किसी में चल रहा होगा किसी ITI में, ठीक है, या फिर किसी में अभी आने वाले दिनों में करवा देंगे। तो मेरे भाई आपको करना सिर्फ इतना है, सिर्फ आपको अपनी ITI में ब-, बताना है कि सर मेरा फॉर्मेटिव जो असाइनमेंट होता है, जो sessional exam होते हैं वो मेरे कब हैं, यदि जिसके अभी तक नहीं हुए होंगे, मैं उनकी बता रहा हूँ, चाहे आप फर्स्ट ईयर के छात्र हो चाहे आप सेकंड ईयर के छात्र हो, पूछ लेना अपनी ITI में कि सर मेरे फॉर्मेटिव असाइनमेंट है, फिर मेरे जो सेशनल के एग्जाम है वो कब होंगे, ठीक है। तो वो आपको बता देंगे कि भाई अगले महीने आ जाओ या फिर अगले हफ्ते आ जाओ, ठीक है, क्योंकि करवाएंगे तो वो ही। लेकिन बहुत सी प्राइवेट ITI ऐसी होती हैं जिसमें स्टूडेंट ही नहीं होते, वो बोलते हैं, वो अपने आप बता देंगे फिर आपको कि होंगे या फिर नहीं होंगे, नंबर आपको कितने देंगे वो अपने आप बता देंगे, वो तो उनकी बात होगी, आपकी बात होगी उनसे। वो तो मैंने बताया ना कि पूरा का पूरा जो नंबर का उनके हाथ में होते हैं ना, 200 के 200 हाथ जो है आपकी ITI के हाथ में होते हैं नंबर ये, है ना। बहुत से स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो इस एग्जाम को देते तक नहीं हो, लेकिन उनके फिर भी यहाँ पर 200 में से एक सौ पचानवे, एक सौ अस्सी नंबर आ जाते हैं। क्यों होता है वो? भाई उनकी बात होती है, बस यही मामला है, खोलना मैटर बे-, बेकार है भाई किसी के ITI के बारे में बात खोलना। तो मेरा आपसे यही अनुरोध है, ये नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आपकी प्रतिशत जो क्षमता होगी, जो आपके ITI में परसेंटेज मार्क्स बनेंगे ना, तो उसको अप डाउन करने में यही सक्षम है, ध्यान रखना, ठीक है भाई। भाई आपकी परसेंटेज देखा होगा किसी के नब्बे पचानवे परसेंट है, किसी के अस्सी परसेंट आ रहे हैं, तो यही जो अस्सी परसेंट पचानवे परसेंट का जो राज होता है ना, वो होता है फॉर्मेटिव असाइनमेंट, क्योंकि इनके उसमें नंबर अच्छे होते हैं, 200 में से एक सौ अट्ठानवे, 200 में से 200, इस प्रकार से होते हैं। ITI वाले फुल में से फुल मार्क्स देते हैं। हाँ, अगर आप गड़बड़ कर रहे हो ITI में, आपने फीस टाइम से नहीं भरे, आप वहां पर लड़ाई दंगा करते हो, आपने टाइम पे सेशनल नहीं दिया, फिर इस प्रकार की हरकत हो सकती है, 123 नंबर आपको मिल सकता है, लेकिन पास तो वो कर ही देते हैं अधिकतर, ठीक है। तो मेरा आपसे एक ही रिक्वेस्ट है मेरे भाई, ठीक है, बाकी वो आपकी इच्छा है, मेरा काम सिर्फ बताना है, मेरा कोई इसमें फ़ायदा नुकसान नहीं है, जाहिर सी बात है। मैं तो आपको सोच रहा हूँ कि आपका कोई भी नुकसान नहीं होना चाहिए बाद में, क्योंकि बहुत से छात्र ऐसे होते हैं वो कहते हैं कि सर मेरी परसेंटेज कम है ITI में, मैं इसमें अप्लाई नहीं कर सकता, मेरा नंबर नहीं आया, ठीक है। तो मैं इसलिए बता रहा हूँ आपको ये एग्ज़ाम देना ज़रूरी है ताकि आपकी यहाँ पर ITI में अच्छी प्रतिशत अच्छे नंबरों से आप पास हो सके। बस मेरा यही मोटिव था आपको बताने का।
बाकी और कोई नहीं, ठीक है। तो अपनी ITI में आप लोग कांटेक्ट कर लेना इस एग्जाम के बारे में। और रही बात सीबीटी एग्जाम की, सीबीटी एग्जाम का मई में आप लोगों को जो है सौ परसेंट आपका टाइम टेबल आ जाएगा, ठीक है। जुलाई में आपके एग्जाम होने वाले हैं, जो ये सीबीटी एग्जाम होंगे ना, जिसमें आपकी ट्रेड थ्योरी एम्प्लॉयबिलिटी के सीबीटी एग्जाम होगा, ये आपका जुलाई में होगा, ठीक है ना। जुलाई में आपके ये सीबीटी एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। मेरे भाई अपनी तैयारी में लगे रहो, समय आपके पास कम होता जा रहा है, ध्यान रखना। अब मैं ये नहीं कहूँगा कि आपके पास प्रॉपर टाइम है, मैं ये कहूँगा कि अब आपके पास समय भी कम है, ठीक है। कि मेरे भाई अब टाइम निकलता जा रहा है, ठीक। आपके पास सिर्फ साठ दिन बचे हैं, साठ दिन में अच्छी तैयारी कर लो, चाहे ऑनलाइन कर लो, चाहे अपनी ITI में जा कर के कर लो, चाहे किताबों से कर लो, वो आपकी इच्छा है, ठीक है। तो अपना तैयारी में लग जाओ, वरना फिर दिक्कत हो जाएंगी। अगर बाद में फेल वाले हो गए ना इसमें भाई, फिर बैक हटती फिर दो तीन साल लग जाते हैं ITI में ऐसा सिस्टम। तो अच्छे से तैयारी करो, पढ़ो आराम से, ठीक है। चलिए फिर आज की क्लास को यहीं पर दी एंड करता हूँ, मिलता हूँ अगले वीडियो में। आज के लिए इतना ही।